नमस्कार दोस्तों, मैं रूपेश कुमार आप सबका हार्दिक स्वागत करता हूं। आप देख रहे हैं BOLBULBUL। आज हम ESP के ऊपर कुछ सवालात करने वाले हैं। आप इसे mcq on esp बोल सकते हैं। इससे पहले ESP के ऊपर मैंने तीन वीडियो बनाए हैं। फर्स्ट वीडियो में हमने ESP क्यों ज़रूरत होता है, ESP कैसे काम करता है, Working प्रिंसिपल ऑफ ESP, इसके ऊपर पूरा डिटेल में हमने चर्चा किया था। सेकेंड वीडियो में हमने ESP को कैसे टेस्ट करते हैं, ESP, rectifier, transformer set and controller, ये तीनों का पूरा टेस्टिंग प्रोसीजर क्या है वीडियो के साथ प्रैक्टिकल वीडियो में एक बनाया था, उसको आपके साथ सामने पेश किया था। और थर्ड वीडियो में ESP का स्टार्टिंग प्रोसीजर, ESP यानी Electrostatic Precipitator को स्टार्ट करने के लिए क्या-क्या प्रोसीजर फॉलो किया जाता है, सेफ्टी प्रोसीजर क्या है, ये डिटेल में आपके साथ शेयरिंग किया था मेरा एक्सपीरियंस। तो आज का वीडियो में हम ESP के ऊपर कुछ सवालात करने जा रहे हैं। तो आज का पहला क्वेश्चन है, एयर लिंकेज एट फ्लेंजेस और collector access points in high temperature system hot side ESP में, यानी अगर ESP में कहीं पे लीकेज हो जाएगा, एयर लीकेज हो जाएगा कहीं से ESP के अंदर, बाहर का जो कोल्ड एयर है अंदर चला जाएगा, तो क्या प्रॉब्लम हो सकता है, ये क्वेश्चन है। ऑप्शन में क्या है देखिए, ऑप्शन है allow dust to settle out quickly into hoppers. अगर बाहर का एयर अंदर चला जाएगा तो अंदर का जो डस्ट है क्या वो डस्ट क्विकली सेटल हो जाएगा, बैठ जाएगा। या सेकेंड ऑप्शन में क्या है देखिए, अगर बाहर का एयर अंदर चला जाएगा तो अंदर मॉइस्चर हो जाएगा और एसिड पैदा हो जाएगा। और थर्ड ऑप्शन में क्या है, ओवरऑल कलेक्शन जो करता है ESP, डस्ट पार्टिकल को कलेक्शन करता है, वो ज़्यादा काम करने लगेगा। ये तीनों ऑप्शन दिया है। अगर ESP का चैम्बर टूट जाए और बाहर का एयर अंदर चला जाए, कहीं पे लीकेज हो जाए, बाहर का एयर अंदर चला जाए तो क्या होगा। पहला ऑप्शन में दिया है कि डस्ट पार्टिकल बहुत जल्दी सेटल हो जाएगा, बैठ जाएगा हॉपर में जाकर। सेकेंड ऑप्शन में मॉइस्चर कंटेंट ज़्यादा हो जाएगा ESP के अंदर। और थर्ड है ESP का एफिशिएंसी बढ़ जाएगा, बहुत ज़्यादा डस्ट कलेक्शन करने लगेगा। तो यहाँ पे राइट आंसर जो होगा वो होगा ऑप्शन बी। अगर बाहर का एयर अंदर चला जाएगा, ESP लीकेज हो गया और बाहर का एयर अंदर चला जाएगा तो मॉइस्चर हो जाएगा condensate on internal components of ESP, ESP को ख़राब कर देगा। बाहर का एयर अंदर चला जाएगा तो मॉइस्चर होके ESP खराब हो जाएगा।
Air linkages at flanges और collector access points in high temperature system may cause acids and moisture to condense on internal component of the ESP. तो दोस्तों question number two, gas streams of high temperature should be maintain above the. जो गैस का टेम्परेचर रहता है उसका टेम्परेचर कितना तक मेंटेन किया जाना चाहिए, किसके ऊपर रहना जरूरी है। ऑप्शन में क्या है, इग्निशन टेम्परेचर, ऑप्शन में गैस ड्यू पॉइंट और ऑप्शन सी कंसंट्रेशन लिमिट। तो गैस का टेम्परेचर कितना मेंटेन किया जाना चाहिए, तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा गैस ड्यू पॉइंट। अगर गैस ड्यू पॉइंट के नीचे होगा तो क्या होगा, फिर वही प्रॉब्लम हो जाएगा, acid and condensate, moisture content ज़्यादा हो जाएगा, फिर कंडेंसेट हो जाएगा और एसिड होके अंदर का जो इंटरनल पार्ट्स रहता है ESP का वो खराब हो जाएगा, कोरोजन हो जाएगा। क्वेश्चन थ्री बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ध्यान से सुनिए इस क्वेश्चन को। Since most ESPs are installed in the field, it is important to check that all surfaces and areas of potential heat loss are adequately covered with. यानी ESP का अंदर क्या जाएगा, ESP का अंदर हमारा फ्लो होगा, हॉट एयर फ्लो होगा विथ डस्ट पार्टिकल, तो इसीलिए अंदर में टेम्परेचर मौजूद रहेगा ESP में, लेकिन अंदर का टेम्परेचर बाहर नहीं जा पाएगा और बाहर का जो टेम्परेचर कोल्ड एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर वो अंदर के साथ भी नहीं जा पाएगा। इसीलिए हमको क्या करना पड़ेगा, ESP फील्ड को क्या करते हैं जैसे कि हीट उसका लॉस नहीं हो, उसके लिए ऑप्शन में क्या है देखिए, पेंट, प्लास्टिक कोटिंग, इंसुलेशन या ऑप्शन डी एल्यूमिनियम स्लाइडिंग। तो क्या किया जाता है ESP फील्ड को, जो टेम्परेचर को मेंटेन करने के लिए। ESP का टेम्परेचर, जैसे मैंने अभी जो क्वेश्चन था, पहला क्वेश्चन था, उसमें मैंने बोला था कि अगर बाहर का एयर अंदर चला जाएगा या उसका जो अंदर का टेम्परेचर है, टेम्परेचर उसका जो गैस ड्यू पॉइंट है उसके बिलो चला जाएगा तो अंदर फिर क्या होगा, मॉइस्चर कंटेंट ज़्यादा होके अं-, अंदर का इंटरनल पार्ट्स जो है वो सब डैमेज हो जाएगा। तो इसके लिए हमको ESP को एक इंसुलेशन कोटिंग करना पड़ता है। जनरली एक गैस वूल का इंसुलेशन हम यूज करते हैं ESP के ऊपर। ESP के चारों तरफ ग्लास वूल का इंसुलेशन हम यूज करते हैं। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, इंसुलेशन की यूज, यूज करते हैं क्योंकि हीट को मेंटेन करने के लिए, बाहर का और अंदर का टेम्परेचर में कुछ गड़बड़ी ना हो, अंदर का टेम्परेचर पूरा मेंटेन हो सके, इसके लिए ग्लास वूल का इंसुलेशन यूज करते हैं। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। देखिए Question number four, before the ESP started the installation crew should prepare and use a dash. ESP को स्टार्ट करने से पहले जो लोग इसे स्टार्ट करेंगे, यानी उसका जो ऑपरेटर रहते हैं ऑपरेशन डिपार्टमेंट वाले, वो क्या क्या सब करेंगे ESP को स्टार्ट करने से पहले। पहले वो लोग क्या करेंगे, चेकलिस्ट को प्रिपेयर करेंगे। ESP को चार्ज करने से पहले उसका चेकलिस्ट, जैसे कि मैंने पुराने वीडियो में बोला था कि ESP स्टार्टिंग प्रोसीजर क्या है, क्या क्या सब चेक करना पड़ता है, बस उसी चेकलिस्ट को उनको प्रिपेयर करना पड़ेगा। फिर उस चेकलिस्ट के हिसाब से उनको पूरा चेक करना पड़ेगा। तो यहाँ पर हमारा जो राइट आंसर हो जाएगा, एक चेकलिस्ट को उनको प्रिपेयर करना पड़ेगा, चेकलिस्ट के हिसाब से फिर ESP को चेक करेंगे, फिजिकली चेक करेंगे, इलेक्ट्रिकली भी चेक करेंगे, फिर उसके बाद उसको स्टार्ट करेंगे, चार्ज करेंगे, जो सेफ्टी प्रोसीजर है उसको भी फॉलो करेंगे। Before the ESP started the installation crew should prepare and use a checklist. अगला क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Which of the following ESP component should be checked before starting the collector? तो दोस्तों ESP को स्टार्ट करने से पहले हमको क्या-क्या चेक करना पड़ेगा, कौन सा पार्ट इंपॉर्टेंट है। ऑप्शन में क्या है देखिए, hoppers and discharge device, hopper and discharge device को पहले ही चेक करना पड़ेगा। रैपर्स, रैपर्स को भी चेक करना पड़ेगा, रैपर का डायरेक्शन क्या है, सही डायरेक्शन में रैपर घूम रहा है कि नहीं, उसको भी चेक करना पड़ेगा। ऑप्शन सी में क्या है, डिस्चार्ज एंड कलेक्टर इलेक्ट्रोड्स, उसको भी चेक करना पड़ेगा। डिस्चार्ज एंड कलेक्शन इलेक्ट्रोड ये सही तरीके से काम कर रहा है कि नहीं, कोरोना इफेक्ट हो रहा है कि नहीं, स्पार्क रेट कितना है, ये पहले से ही चेक करना पड़ेगा। Electrical इसको हम चेक करेंगे। तो यहाँ पे हमको ये ESP को स्टार्ट करने से पहले ये सभी जो यहाँ पे ऑप्शन दिया गया है सभी ऑप्शन को हमको चेक करना पड़ेगा, थोरोली चेक करना पड़ेगा, सही तरीके से काम कर रहा है कि नहीं। हॉपर, उसका जो हॉपर का डिस्चार्ज पार्ट है, डिस्चार्ज पार्ट सही तरीके से काम कर रहा है कि नहीं, उसका लाइन पूरा क्लियर है कि नहीं, उसको भी चेक करना पड़ेगा। रैपर का डायरेक्शन चेक करना पड़ेगा, रैपर सही तरीके से काम कर रहा है कि नहीं वो चेक करना पड़ेगा। और डिस्चार्ज एंड कलेक्टिंग इलेक्ट्रोड जो रहता है वो दोनों प्लेट्स सही है कि नहीं, अर्थिंग के साथ उसका डिस्कनेक्ट हुआ है कि नहीं, अर्थिंग के साथ डिस्कनेक्ट हुआ है कि नहीं, उसका इंसुलेटर जो रहता है टॉप में वो सब इंसुलेटर सही है कि नहीं, ये सभी चेक करना पड़ेगा। फिर उसके बाद ही हम ESP को चार्ज कर सकते हैं। तो यहाँ पे राइट आंसर जो है option D, all of the above. Question number six दोस्तों, two very important parameters monitored by meters on TR set and use to evaluate ESP performance are dash and dash. यहाँ पे लिखा गया है देखो, मॉनिटर्स मॉनिटर्ड बाय मीटर, यानी ट्रांसफार्मर रेक्टिफायर सेट को हम मॉनिटर करते हैं थ्रू मीटर। तो ये जो मीटर लगा रहता है वो मीटर किसका परफॉर्मेंस को देखता है।
तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा मीटर। हम दो मीटर यूज करते हैं, एक एक किलो वोल्ट को मेजर करते हैं, वहाँ पे हम देखते हैं मीटर में केवी मीटर, और एक होता है मिली एम्पियर मीटर। ये दोनों को हम देखते हैं, केवी मेजर करता है वोल्टेज को और मिली एम्पियर यानी करंट को मेजर करता है। तो ये दो मीटर हम यूज करते हैं वोल्टेज एंड करंट को मेजर करने के लिए। Two very important parameters monitored by meters and TR set and used to evaluate ESP performance are voltage and current. ये दोनों देख के ही हम पता लगा सकते हैं कि ESP सही तरीके से काम कर रहा है कि नहीं। Question number 7, individual TR set values for voltage and current are important. However, the trends for voltage and current noted within an entire ESP are more valuable in assessing performance. Transformer set का हम अभी मैं बोल रहा था कि वोल्टेज एंड करंट दोनों ही महत्वपूर्ण है। के भी मेजर करेंगे और क्या मेजर करेंगे, मिली एम्पियर हम भी मेजर करेंगे। ये दोनों देख के ही हम उसका परफॉर्मेंस का पता लगा सकते हैं। तो ये जो क्वेश्चन है वो सेम क्वेश्चन को दोबारा यहाँ पे पूछा गया है। इंडिविजुअल Transformer सेट में जो वैल्यू हम देखते हैं वोल्टेज एंड करंट का वो बहुत इंपॉर्टेंट है और उसी ट्रेंड को देख के हम ESP का परफॉर्मेंस को पता कर सकते हैं। ये वाला जो लाइन लिखा गया पूरा ही ट्रू है, यानी option A true is right answer. Question number 8, as particulate matter is removed from the gas stream, the dash should be increased from the inlet to the outlet field. यानी हम जो डस्ट पार्टिकल को गैस से अलग कर देते हैं उसके लिए हमको किससे इंक्रीज करना पड़ता है? ओपेसिटी को इंक्रीज करना पड़ता है, करंट करंट डेंसिटी को इंक्रीज करना पड़ता है, रैपर इंटेंसिटी को इंक्रीज करना पड़ता है या एम्पेरेज को इंक्रीज करना पड़ता है। तो यहाँ पे जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी, करंट डेंसिटी। ESP का परफॉर्मेंस हमको सही चाहिए तो करंट का डेंसिटी सही तरीके से मेंटेन होना चाहिए। Question number 9, an opacity monitor यानी ट्रांसमिसोमीटर मेजर्स। ओपेसिटी मॉनिटर क्या मेजर करता है? ऑप्शन में क्या है? पार्टिकल का वेट, ऑप्शन बी पार्टिकल का size, option C light differential या option D primary current. Opacity light differential को मेजर करता है। यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा light differential. An opacity monitor compares the amount of light generated and transmitted by the instrument on one side of the gas stream with the quantity measured on the other side of the gas stream. Question number 10. Opacity monitors are useful tools to aid in optimization of spark rate, power levels and rapping cycles in ESP.
ओपासिटी मॉनिटर एक यूजफुल टूल्स है, किसके लिए यूजफुल है? Spark rate, power level and rapping cycles in ESP। ये जो सेंटेंस लिखा गया है ये सही है या गलत है? Opacity monitor spark rate, power level and rapping cycle in ESP को ये ऑप्टिमाइज करता है, ये यहाँ पे ट्रू है। क्वेश्चन नंबर 11, ये जो क्वेश्चन है ये फ्लू गैस के ऊपर आधारित है। Changes in flue gas temperature generally have little और no effect on particle resistivity. Flue gas का जो टेम्परेचर है पार्टिकल के रेजिस्टिविटी ऊपर कोई इफेक्ट नहीं डालता है, छोटा या बड़ा कुछ इफेक्ट नहीं डालता है, ये क्वेश्चन है। लेकिन आपको पता, आपको मालूम होना चाहिए कि फ्लू गैस का टेम्परेचर हमेशा पार्टिकल का रेजिस्टिविटी के ऊपर इफेक्ट पकाता है। तो यहाँ पे ये जो स्टेटमेंट ये फॉल्स हो जाएगा, ऑप्शन बी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। Changes in flue gas temperature have an important effect on particle resistivity. In fact, while gas temperature variation may have some effects on corona discharge characteristics and physical characteristics of the ESP, corrosion, expansion, concentration, their most important effect is on particle resistivity. Flue gas का टेम्परेचर पार्टिकल का रेजिस्टिविटी के ऊपर इफेक्ट डालता है और उसी के साथ साथ and physical characteristic of ESP के ऊपर भी ये गैस टेम्परेचर इफेक्ट पकाता है, क्योंकि गैस का टेम्परेचर अगर लो हो जाएगा तो हमारा क्या होगा, उसका अंदर कोरोजन हो जाएगा, ESP के अंदर कोरोजन हो जाएगा, मॉइस्चर कंटेंट हाई हो जाएगा। इसलिए फ्लू गैस का टेम्परेचर सही मेंटेन होना चाहिए। आज का लास्ट क्वेश्चन दोस्तों, अगर आपको ये सेशन अच्छा लग रहा है तो हमारा चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिए। जो लोग पहला बार देख रहे हैं हमारा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और इससे पहले मैंने जो जितना सारा ESP के ऊपर वीडियो बनाए हैं, अगर उसी वीडियो को आप देखना चाह रहे हैं उसका मैं वीडियो लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप उसे आसानी से देख सकते हैं। तो चलते हैं आज का लास्ट क्वेश्चन की तरफ। Operating parameter such as specific collection area, superficial velocity and treatment time are dependent on the dash. Operating parameter such as specific collection area, superficial velocity and treatment time are dependent on gas flow rate. तो ये सभी जो सब पैरामीटर्स हैं गैस फ्लो रेट के ऊपर डिपेंड करते हैं। अगर गैस मान लीजिए गैस का फ्लो रेट बहुत ज़्यादा रहेगा, गैस बहुत हाई स्पीड में, हाई वेलोसिटी में अंदर घुसेगा, तो हम क्या करेगा, ESP फिर उसको पकड़ नहीं पाएगा गैस को। कलेक्टिंग इलेक्ट्रोड जो रहता है वो सही तरीके से डस्ट पार्टिकल को कलेक्ट नहीं कर पाएगा। इसलिए गैस फ्लो रेट भी सही तरीके से मेंटेन होना चाहिए। ज़्यादा स्पीड से एयर अंदर जाएगा तो ESP डस्ट पार्टिकल को पकड़ नहीं पाएगा। तो होप गाइस आज का सेशन आपको बहुत अच्छा लगा होगा, बहुत इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। तो मेरे साथ अंत तक रहने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद। देखते रहिए BOLBULBUL।